स्टेप बाय स्टेप हम सारी चीज़ें पढ़ेंगे। सबसे पहले क्या दिया हुआ है इंडेक्स के अंदर, concept of social science. Social science का कॉन्सेप्ट दिया हुआ है कि भाई हम पढ़ क्यों रहे हैं या क्या क्या चीज़ें। फिर 20th century the world and India, ये फर्स्ट यूनिट है हमारी। भाई जो 20th century है, वर्ल्ड और India का क्या योगदान है और किस तरीके से हम अपनी SST को पढ़ने और समझने की कोशिश करेंगे, वो सारी चीज़ें आएंगी। फिर पहला चैप्टर है rise of British rule in India, तो बाकी का कंटेंट हम बाद में पढ़ेंगे। ये मैप जहाँ जहाँ से लिए हुए हैं, इसके अंदर मैप्स का यूज़ किया हुआ है, उन सभी मैप्स के बारे में बताया हुआ है। Concept of social science as per national curriculum framework, social science consist of various subject, it include like, अब ये बता रहा है कि सोशल साइंस के अंदर मतलब क्या क्या चीज़ें आती हैं। हिस्ट्री आती है आपकी, geography, political science, economic, sociology. Social science is important subject as it makes the student human. तो ये एक इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट होता है। इसमें ज़्यादातर वर्ल्ड और India को कनेक्ट करके दिखाया गया हुआ है। हाँ, यहाँ से अब आपका चैप्टर स्टार्ट होता है, 20th century the world and India. जो 20th century थी उसमें वर्ल्ड और India में क्या क्या योगदान रहा, किस तरीके से सारी चीज़ें जो हुई उनको आपस में कनेक्ट कर रहे हैं और बता रहे हैं कि उस टाइम पे रियल में हुआ क्या था। तो सबसे पहले हम समझेंगे ताकि हिस्ट्री के सारे चैप्टर्स हमें समझ में आए। हम क्या समझेंगे कि हमारी India की सिचुएशन और वर्ल्ड की सिचुएशन क्या है इस टाइम पे। तो उन सारी चीज़ों को जब समझ लेंगे तो फिर आगे पढ़ने में हमारे को दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि हमारे दिमाग में एक मोटा मोटा कॉन्सेप्ट बन जाएगा कि हमें समझना क्या है, हमें पढ़ना क्या है, किस तरीके से हमें चीज़ों को समझना है। तो देखो क्या बोल रहा है, ड्यूरिंग the 20th century, 20वीं शताब्दी के दौरान, ड्यूरिंग माने दौरान, 20th century 20वीं शताब्दी के दौरान the world witness, जो संसार है वो क्या है, विटनेस है। विटनेस मतलब होता है गवाह, यानी सारे संसार ने देखा। क्या देखा? लॉन्ग टर्म रिजल्ट्स, लंबे results of the research and progress. किस चीज का रिसर्च और प्रोग्रेस? कोई रिसर्च और प्रोग्रेस किया और उसका लंबा जो रिजल्ट आया किस चीज के ऊपर, made in various field of human life, यानी आदमियों के जीवन के ऊपर बहुत बड़ी स्टडी की गई जिसका काफी सारा इफेक्ट पड़ा कब, 20th century में। इन सारी चीजों को हम समझने की कोशिश करेंगे। Activities of colonialism, activity of colonialism, यहाँ पे है ना हम एक एक शब्द को अच्छे से पकड़ते जाएंगे और उसको समझ लेना, आपको पूरी बुक में उसका बार बार यूज होगा। Colonialism किसके लिए यूज किया जाता है? देखो जब अंग्रेज है ना, आपको ये पता होना चाहिए, ब्रिटेन है ना, जो ब्रिटेन ब्रिटेन ने लगभग पूरे वर्ल्ड पे राज किया था, या फिर हम कहें एक तिहाई धरती के ऊपर वह ब्रिटेन का राज रहा था। तो लगभग ज्यादातर देश है ना वो उसके अंडर में थे। अब कॉलोनी क्यों बोलते हैं? क्योंकि ब्रिटेन है ना जहां पे भी राज करता था ना उसको अपनी कॉलोनी बोलता था, ये हमारी कॉलोनी है, ये हमारी कॉलोनी है। जैसे मान लो अभी आप एक कॉलोनी में रहते हो, तो इसी तरीके से जब ब्रिटेन राज करता था ना तो वो उस एरिया को अपनी कॉलोनी बोलता था। तो वहीं से ये नाम आया Colonialism, यानी जहां जहां पे अंग्रेज राज करते थे वो अंग्रेजों की कॉलोनी होती थी। तो एक कॉलोनी जितनी वो बढ़ाते जाते थे उसे Colonialism बोलते थे। तो बोल रहा है activity of colonialism that spread in Asia, जो फैलाई गई कहाँ कहाँ पे, एशिया में, फिर अफ्रीका में। क्योंकि देखो सबसे है ना ज्यादा राज इन्होंने एशिया और अफ्रीका के देशों में किया था और यहीं पे सबसे ज्यादा शोषण हुआ था। आपने गांधी जी की बहुत सारी चीजें पढ़ी होंगी, किताबें पढ़ी होंगी, उनमें दिया हुआ है कि गांधी जी अफ्रीका भी घूमे हैं और एशिया में भी काफी सारे देशों में घूमे थे। बेसिकली तो वो India में रहे थे, तो उससे पहले की जो ज्यादातर कहानी है वो सारी इसके अंदर आपको मिलेगी। तो अंग्रेजों की जो एक्टिविटी थी उसका कहाँ कहाँ पे असर हुआ था, एशिया में, अफ्रीका में। एंड एनिमिटी, एनिमिटी का क्या मतलब हो गया, ये भी एक शब्द है, ये याद कर लेना। एनिमिटी मतलब होता है शत्रुता, शत्रुता, शत्रुता मतलब दुश्मनी। Enmity among the European powers. अब किस किस के बीच में मतलब दुश्मनी हुई, यूरोप की powers interested in acquiring colonies. अब वो चाहते थे, यानी यूरोपियन, देखो यूरोप और ब्रिटेन, ठीक है, ये मतलब एक तो अमेरिका हो गया, एक ब्रिटेन यूरोप हो गया। अब आप इसको इस तरीके से समझ के चलो तो यूरोप और अमेरिका दोनों क्या करते हैं, अपना अपना जगह और अपना राज है जो बढ़ाना चाहते हैं। तो यूरोपियन पावर इंटरेस्टेड है किस चीज में, एक्वायर करने में कॉलोनीज, यानी वो भी अपनी कॉलोनी बढ़ाना चाहते हैं। And that resulted in world war first, और जिसकी वजह से क्या हुआ था, पहला युद्ध हुआ था हमारा। फर्स्ट वर्ल्ड वार किसकी वजह से हुआ था, क्योंकि यूरोप अपनी पावर्स बढ़ाना चाहता था तो कॉन्फ्लिक्ट हुआ और जिसकी वजह से पहला युद्ध हुआ। और ये युद्ध जो है, अगर आपको फर्स्ट वर्ल्ड वार समझना है तो ये क्या बोल रहा है, Russian Bolshevik revolution in Russia. Russian Bolshevik revolution मतलब रशिया में एक रिवॉल्यूशन हुआ था। रिवॉल्यूशन क्या होता है, देखो जब आप एक ही तरह की आपकी कोई सिचुएशन चलती जाती है, एक ही तरह की सिचुएशन आपकी चलती जा रही है और आप उससे तंग पा गए हैं और बहुत ज्यादा दुखी हो गए हैं, तो आप क्या करोगे कि उस सिचुएशन से मैं कैसे भी निकल सकूं, तो उसके लिए आप कोई भी काम करें वो एक तरीके का आपने रिवॉल्यूशन किया। तो जब देश गुलाम होता है और बहुत लंबे समय तक गुलाम रहता है और वो परेशान हो जाता है कि अब इस गुलामी से हमें आज़ादी चाहिए, शोषण की एक हद हो जाती है, तब वो क्या करते हैं, देश की जो जनता होती है वो विरोध करना स्टार्ट कर देती है। तो रशिया की जनता ने ये विद्रोह किया था, जिसे रिवॉल्यूशन बोलते हैं, क्रांति भी बोलते हैं हिंदी में।
Russia and rise of dictatorship, और जिसकी वजह से क्या पैदा हुआ, डिक्टेटरशिप पैदा हुआ। अब डिक्टेटरशिप क्या होता है, देखो डिक्टेटर, ये सारे शब्द है ना हिस्ट्री के, ये बार बार काम आने वाले, तो इसको फोकस करके समझ लेना। डिक्टेटरशिप का क्या मतलब होता है, एक आदमी अपनी ही बात को मनाए, चाहे वो सही हो चाहे गलत हो, उसके हिसाब से जो सही है वो सही, उसके हिसाब से जो गलत है वो गलत। कहने का मतलब हिंदी में बोलते हैं इसको तानाशाही। तो तानाशाही का क्या मतलब होगा, लोग कुछ भी कहें उसको कोई फर्क नहीं पड़ता, उसको अपनी बात मनवानी ही मनवानी है, तो इसे डिक्टेटरशिप बोलते हैं। इन जर्मनी, जर्मनी के अंदर डिक्टेटरशिप चली, इटली में चली, स्पेन में चली, etcetera. And world war second, और इस तरीके से दूसरा विश्व युद्ध हुआ। समझ गए। पहला विश्व युद्ध तो किस वजह से हुआ, क्योंकि यूरोप जो है वो अपनी पावर बढ़ाना चाहता था। फिर दूसरा विश्व युद्ध किस वजह से हुआ, डिक्टेटरशिप की वजह से हुआ, क्योंकि कुछ आदमी अपनी पावर्स को लेके मतलब एक्सपेंड करना चाहते थे अपने हिसाब से, और जिसका वर्ल्ड वार सेकंड आपने देखा होगा, और जिसमें जर्मनी में हिटलर का बहुत सारा योगदान था। बहुत सारी चीजें हैं, उसको समझेंगे हम धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप। तो step by step in world politics, और अब वर्ल्ड की पॉलिटिक्स को आप समझोगे तो ये सारी चीजें आपको समझनी पड़ेंगी, तभी आपको समझ में आएगा। तो सबसे पहले हम वर्ल्ड वार फर्स्ट समझें, फिर वर्ल्ड वार सेकंड समझें क्या क्या हुआ था, तो आपका दिमाग खुलने लग जाएगा और आपको वर्ल्ड की और India की भी हिस्ट्री समझ में आने लग जाएगी। क्योंकि देखो सारी चीजें ना जुड़ी हुई होती हैं। सपोज करो एक घर में 10 आदमी हैं और एक झगड़ा करता है, ठीक है, तो उसकी वजह से बाकी के 9 आदमियों के ऊपर भी इफेक्ट पड़ता है थोड़ा बहुत, ठीक है। तो इसी वजह से सारा वर्ल्ड आपस में जुड़ा हुआ है। अगर वर्ल्ड में कोई घटना होती है तो हम भी वर्ल्ड के साथ जुड़े हुए हैं, तो हमारे ऊपर भी उसका थोड़ा बहुत असर होगा। The desire, अब डिजायर माने होता है इच्छा। Colonialism, Colonialism मैंने बताया आपको कि अपनी जगह बढ़ाना। एंड इंपेरियलिज्म, इंपेरियलिज्म भी क्या होता है, मतलब क्षेत्र जो होता है ना, जमीन का जो क्षेत्र है वो बढ़ाना। बाय यूज ऑफ, किसकी सहायता से, एटमिक, एटमिक मतलब एटम जो बम होते थे ना उसके बारे में बोल रहा है, एटम बम की सहायता से अपनी जगह अपना क्षेत्र बढ़ाना। एंड अदर डिस्ट्रक्टिव वेपन्स, और दूसरे डिस्ट्रक्टिव, डिस्ट्रक्टिव मतलब ऐसे हथियार जो विनाश कर दें। डिस्ट्रक्टिव वेपन्स हैड शेकन, जो हिला देते हैं the entire world, पूरे वर्ल्ड को। अब देखो आप ये बात लगभग सभी बच्चों को पता होगा भाई, 2 परमाणु बम गिरे थे, कहाँ कहाँ पे गिरे थे, जापान में गिरे थे, जापान के 2 शहरों में गिरे थे, हिरोशिमा और नागासाकी। हमें आज तक भी ये बात मालूम है, ठीक है। फिर उसके बाद जापान ने डेवलपमेंट बहुत स्पीड से किया, वो एक अलग बात है, लेकिन अगर हम समझेंगे तो बहुत मतलब हिला देने वाली बात थी उस टाइम पे। कितने आदमी 2 से 3 सेकंड के अंदर स्वाहा हो गए सारे। आग इतनी जोर की, इतनी गर्मी थी, लगभग 800 से ऊपर, यानी 800 डिग्री सेल्सियस से ऊपर टेम्परेचर था। तो समझो कि आदमी मोमबत्ती की तरह पिघल गया होगा तुरंत। तो इस तरीके से हालात खराब हुए और उस सिचुएशन को जो देखता है वो कांप जाता है। तो इससे पूरा वर्ल्ड क्या हो गया, सेकन हो गया, हिल गया। Of course the desire of peace, फिर वास्तव में डिजायर, इच्छा of peace and safety manifest. अब क्या हुआ, लोग क्या करने लग गए, इच्छा करने लग गए भाई शांति हो और सेफ्टी भी रहे लोगों की। इन हार्ट ऑफ मैनकाइंड, भाई आदमी के हृदय के अंदर यानी आदमी के दिल के अंदर थोड़ी सुख शांति भी होनी चाहिए, ताकि वो क्या ना करे, झगड़े ना करे, लड़ाई दंगे ना करे। जो क्यों होता क्या है, जब युद्ध हो जाते हैं ना तो युद्ध की हालात देख के, बहुत सारे आदमियों को मरा हुआ देख के जब आदमी की भावना बदल जाती है, फिर उसको होता है नहीं यार ऐसा नहीं होना चाहिए। और ये संसार का नियम है भाई, युद्ध होता है फिर वापस शांति होती है, फिर थोड़े दिन युद्ध की तैयारी चलती है। दो युद्धों के बीच में ऐसा नहीं है कि सब कुछ शांत हो गया, दूसरे युद्ध की तैयारी चलती रहती है। ये आप कभी से कभी तक की हिस्ट्री उठा के देखो, हमेशा ऐसा ही होता है, एक युद्ध खत्म होता है फिर दूसरे की तैयारी हो जाती है, धीरे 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 धीरे। फिर जब वो बिल्कुल ऐसा होता है कि हाँ हो जाएगा, तब युद्ध हुआ, फिर थोड़े दिन शांति रहेगी, फिर नए की तैयारी हो जाएगी, और ये चलता रहता है। ठीक है। Gave birth of United Nation, अब इसकी वजह से यूनाइटेड नेशन पैदा हो गया। क्या ये दिखाने लग गया भाई अब सुख शांति चाहिए, लोगों के अंदर लड़ाई झगड़े नहीं होने चाहिए, तो यूनाइटेड नेशन को मौका मिला और ये पैदा हो गया। The race of expanding sphere, अब दौड़ शुरू हो गई एक्सपेंड करने की। स्पेयर, स्पेयर मतलब हमारी धरती जो है ना वो स्पेयर के आकार की है, गोले आकार की है। तो बोल रहा है स्पेयर को बढ़ाना, स्पेयर को बढ़ाने का मतलब यानी स्पेयर के अंदर अपनी जितनी जगह है उसको बढ़ाते जाएं बढ़ाते जाएं, भाई अपना एरिया कवर करते जाएं, इसको बोलते हैं expanding sphere of influencing that continue between United State of America and Soviet रूस रिजल्टेड इन कोल्ड वार। अब क्या हुआ, अब देखो ये अभी एट प्रेजेंट की भी यही सिचुएशन है, रसिया और अमेरिका के बीच में इनको क्या है, इनकी दौड़ मची हुई है दोनों देशों की, क्योंकि दोनों पावरफुल कंट्री हैं और इनकी दौड़ मची हुई है कि हम अपना अपना जो है जगह जो है क्षेत्र जो है इंपेरियलिज्म करें, Colonialism करें, हम अपनी कंपनियों को बढ़ाएं, अपना क्षेत्र बढ़ा लें, और उस चक्कर में ये दोनों देशों के बीच में कोल्ड वार है। एट प्रेजेंट की अगर हम बात करें तो आपको पता होगा रसिया और यूक्रेन का युद्ध चल रहा है। वो रसिया और यूक्रेन का युद्ध है ना, वो इन दोनों बड़े देश यानी रसिया और यूनाइटेड स्टेट अमेरिका का कॉन्फ्लिक्ट है, उसकी वजह से ही ये चल रहा है, क्योंकि यूक्रेन जो पहले रसिया का ही पार्ट था, ठीक है। अब इनका कॉन्फ्लिक्ट करवा रहे हैं कि झगड़ा होता रहेगा, रसिया कमजोर हो जाएगा। मतलब स्ट्रेटजी क्या होती है कि दूरी लड़ाई करवा दो ताकि देश की जो इकोनॉमी है वो खराब हो जाए, बाद में फिर हम एकदम अपना कब्जा कर लेंगे। इसी तरीके से हमेशा से चलता आया है। Centre of the cold war, अब जो कोल्ड वार हो रहा है ना, कोल्ड वार क्या होता है, शीत युद्ध होता है। शीत युद्ध में क्या होता है, हथियारों का यूज नहीं करते, लेकिन बैठ के प्लानिंग करते हैं कि कैसे हम दूसरे देश की इकोनॉमी को बर्बाद कर दें, कैसे हम अपना पैसा ज्यादा बढ़ाएं, ऐसी प्लानिंग करते हैं। उसके लिए फिर जो स्ट्रेटजीज है फॉलो करते हैं। जैसे डॉलर का आप समझोगे डॉलर का क्या सिस्टम होता है, कोई भी देश अगर व्यापार करेगा दूसरे देश के साथ तो WHO एक तो होता है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, और एक होता है वर्ल्ड जो पैसे का हिसाब किताब रखता है, मेरे दिमाग से उतर गया क्या नाम था उसका, एक तो WHO था जो हेल्थ का रखता है,
World wide web.
एक पैसे का भी हिसाब किताब रखता है, वो जो सभी देशों को क्या है, लोन देता है। मेरे को नाम याद आएगा तो मैं बताऊंगा। तो कोल्ड वार का क्या मतलब हो गया, मतलब जो जैसे अभी मान लो India है, India को बिजनेस करना है, किसके साथ करना है, किसी भी कंट्री के साथ करना है, मान लो पाकिस्तान के साथ करना है या भूटान के साथ करना है या मान लो श्रीलंका के साथ करना है, क्योंकि हमारे नेबरिंग कंट्री यही है, तो हम इनको कोई सामान खरीदते हैं बेचते हैं, तो हम क्या करेंगे, हम है ना पहले डॉलर खरीदेंगे, डॉलर, और फिर बाद में उस डॉलर को पाकिस्तान, उस डॉलर से पाकिस्तान से हम सामान खरीदेंगे। सेम पाकिस्तान का हो गया। अब पाकिस्तान को पेमेंट किस में हुई, डॉलर में हुई। अब वो वापस डॉलर बेच के फिर क्या करेगा, अपनी करेंसी में एक्सचेंज करेगा। तो दो बार पाकिस्तान ने खरीदा बेचा और दो बार India ने खरीदा बेचा, तो जिसकी वजह से क्या हुआ कि डॉलर की भाई डिमांड बहुत ज्यादा है, तो डॉलर की वैल्यू ऑटोमेटिक बढ़ गई। यानी करेंसी अगर इक्वल भी है और मार्केट में डिमांड उसकी ज्यादा है तो उसकी वैल्यू ज्यादा है, सीधी सी बात है, ठीक है भाई, लोग जिसको मान रहे हैं। अभी हमारे India में जो चला है, आप जो यूपीआई पेमेंट करते हैं वो सारा इसी को कम करने के लिए किया है। इससे क्या होगा, वर्ल्ड के कंपैरिजन में हमारी करेंसी जो है वो थोड़ी स्ट्रांग हो जाएगी, जिसकी वजह से हमारे को क्या फायदा होगा कि हम चीजें हैं वो आराम से खरीद सकेंगे, हमारे पास पैसे की जो पावर है वो ज्यादा होगी। आपने बहुत सारे देशों में देखा होगा कि 10,000 रुपए में एक बोतल पानी की आती है। अफ्रीका के बहुत सारे देश हैं जिनकी इकोनॉमी कोलैप्स हो गई। हमारे यहाँ पे आप देखोगे कि आपको 10 रुपए से लेके 20 रुपए के अंदर एक पानी की बोतल आ जाती है। तो ये करेंसी का डिफरेंस है। तो करेंसी का डिफरेंस क्यों होता है, क्योंकि उसकी डिमांड के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें इस तरह की प्लानिंग कर रहे हैं, इसी को डिप्लोमेटिक बोलते हैं, जो देश आपस में एक दूसरे को कमजोर करना या अपने देश को मजबूत करने के लिए जो प्लानिंग करते हैं और उसको अप्लाई करते हैं, ठीक है। तो ये जो शीत युद्ध का जो है इन दोनों देशों का, वो कहाँ पे चला, वॉशिंगटन डीसी और मॉस्को में, इन दो जगहों पर ये चला। At the end of the 20th century, हाँ, तो ये जो WHO में बता रहा था, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, दूसरा एक तो होता है इंडियन मॉनेटरी फंड, ये हमारे देश का है, एक इसी तरीके से एक वर्ल्ड का है। आपको नाम याद आए तो हमें कमेंट करके जरूर बताना, मेरे को याद आएगा तो अगले वीडियो में मैं इसका जब हम फर्स्ट पार्ट बनाएंगे उसमें मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। और उसके बारे में थोड़ा डिटेल से ही बताऊंगा आपको होता क्या है, वो क्या चीज़ है। At the end of 20th century, तो 20th century जैसे ही खत्म हुई, ठीक है, the spirit of nationalism, spirit होता है आत्मा, तो राष्ट्रवाद की आत्मा that arose, पैदा होने लगी, फ्रॉम पीपल्स प्राइड, लोगों के गौरव के अंदर।
खा पाछे भी ठीक है, हर उसके हिसाब ठीक है, चूसण लाग जाता है।
ये कहने का क्या मतलब है, देखो जब युद्ध होता है और हमें ऐसा लगता है हमारा देश कमजोर हो रहा है, तो सब देशों के अंदर ये भावना आती है कि राष्ट्रीयवाद हो, मतलब हमारा देश ग्रोथ करे और सबसे आगे हो, तो हम अपने देश के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार होते हैं। जैसे हम इंडियन आर्मी है तो इंडियन आर्मी को देख के हमारे अंदर जोश आ जाता है, ठीक है, और हमारे को एक खुशी महसूस होती है कि ये हमारी रक्षा कर रहे हैं, ठीक है। वो बहुत सारी चीजें एक साथ हमारे अंदर उमड़ती हैं जिसका हम बयान नहीं कर सकते, बहुत खुशी हो जाती है हमारे को, तो वो एक राष्ट्रीयता की भावना आ जाती है हमारे अंदर।
डिवाइडेड पावरफुल रसिया, जो रसिया को क्या कर रहा है, डिवाइड कर रहा है, the wall of Berlin. अब देखो लोगों के अंदर क्या हुआ, राष्ट्रवाद की भावना जाग गई और लोग क्या करने लगे कि भाई वापस से एकीकरण होगा। पहले क्या हुआ था कि भाई अलग अलग देश बन गए थे, सब अपनी अपनी पावर चला रहे थे, डिक्टेटरशिप हो गई थी। तो अब क्या डिक्टेटरशिप खत्म होने लगी और लोग चाहने लगे कि भाई हम एक साथ मिल करके काम करें और हमारा देश जो है या राष्ट्रवाद की भावना है तो सभी देश आपस में एक दूसरे से जुड़ने लगे। तो देखो हुआ क्या था, जब आप अंग्रेजों के देश देखोगे ना तो उनके छोटे छोटे देश हैं, बहुत छोटे छोटे, ठीक है। तो छोटे, अभी देखो India कितना बड़ा है। अब India में आप देखोगे, मान लो एक हरियाणा का आदमी है या यूपी का आदमी है और वो गुजरात जाके जॉब कर रहा है, ठीक है, तो कितना डिफरेंस हो गया, कम से कम 800 किलोमीटर से लेकर और 2-2,500 किलोमीटर का डिफरेंस हो गया, मतलब इन जगहों का। और इन देशों में तुम देखोगे ना, हर 200-300 किलोमीटर पे दूसरा देश शुरू हो जाता है। तो ये इतने छोटे छोटे देश हैं तो इनके क्या होंगे, मतलब नेबरिंग कंट्री में इनके रिलेशन होंगे ऑटोमेटिक। तो ये क्या चाहेंगे कि भाई हमें, अब मान लो आपको गुजरात से यूपी जाना है और आपको पासपोर्ट की रिक्वायरमेंट हो, आपके 2 बार चेकअप हो जगह जगह पे, तो आपको कितना इरिटेट होगा, परेशान हो जाओगे, यार क्या मतलब है, हमारे देश में हम जा रहे हैं एक जगह पे या हम अपने रिलेशन वालों से मिलने जा रहे हैं तो हमें इतनी दूर के लिए पासपोर्ट चाहिए, हमें वीज़ा चाहिए, ये चाहिए, वो चाहिए, तो उसके लिए फालतू का खर्चा हो रहा है आपका, ठीक है। तो लोग क्या करने लग गए कि उनके अंदर एकता की भावना जागने लगी और वो बोले कि भाई हमारे परिवार वाले जो रिलेशन वाले वो अलग ही देश ही अलग बना दिया, तो ये क्या मतलब हुआ। तो उन्होंने बर्लिन की जो दीवार थी ना उसको गिरा दिया, तोड़ दिया, was demolished and achieve the unification. और क्या किया, यूनिफिकेशन कर दिया। यूनिफिकेशन शब्द है, इसको भी दिमाग में बिठा लो। यूनिफिकेशन का मतलब होता है एकीकरण, मतलब बहुत सारी छोटी छोटी चीजों को मिला करके एक कर देना। एकीकरण का अपने India का एग्जाम्पल मैं अगर आपको दूं तो जब देश आजाद हुआ तो अंग्रेज चाहते थे, अंग्रेजों ने क्या किया, अंग्रेज पहले तो राज पूरे भारत पे कर रहे थे, बाद में उन्होंने क्या किया, जो जितने छोटे छोटे स्टेट थे ना उन सब के राजाओं को बोला कि भाई अब आप संभालो, हमने जो भारत को पकड़ रखा था हमने सबको आजाद कर दिया। कहने का मतलब क्या, उन्होंने ऐसा सिस्टम बना दिया कि लड़ाई झगड़ा होता रहे और ये आपस में लड़ते रहे, हम कभी मौका मिलेगा तो दोबारा राज कर लेंगे। तब उस टाइम पे सरदार वल्लभ भाई पटेल को ये बात समझ में आई कि भाई ये तो गड़बड़ करके जा रहे हैं, ये पूरे भारत के टुकड़े बना देंगे और ये छोटे छोटे देश बन जाएंगे। आज जैसे जो गुजरात है वो तो गुजरात एक अलग देश होता, हरियाणा जो अलग देश होता, यूपी अलग देश होता, बिहार अलग देश होता, बंगाल अलग देश होता। अब मान लो किसी को गुजरात से बिहार जाना है और बीच में दो स्टेट आए तो उसको दो देशों का वीजा चाहिए, तब वो वहां से पार कर पाएगा, या दो देशों की परमिशन चाहिएगी तब वो परमिट लेके वहां पे जा पाएगा। और ये छोटे छोटे देश आपस में लड़ते रहते हैं अपने अपने इंटरेस्ट के। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल ने क्या किया, यूनिफिकेशन किया, यानी सारे जो छोटे छोटे स्टेट थे उनको कंबाइन करके एक बना दिया। उसकी कहानी कभी हम दोबारा पढ़ेंगे, मोटा मोटा मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो ये यूनिफिकेशन ऑफ किसका हुआ, जर्मनी का हुआ। यानी जर्मनी की जो दीवार थी बर्लिन की, जर्मनी की दीवार बना दी थी, तो उस दीवार को तोड़ करके और उसको कंबाइन कर लिया वापस से, ठीक है।
नेशनलिज्म की भावना जब लोगों के अंदर आई। These were unexpected, ये अनएक्सपेक्टेड था एंड थ्रिलिंग इवेंट थी, मतलब ऐसा किसी ने सोचा नहीं था कि भाई यूनिफिकेशन की भी भावना लोगों के अंदर जाग जाएगी, और ये हिला देने वाली इवेंट थी, क्योंकि मतलब खुश हो गए थे लोग, मतलब एक जोश आ गया था लोगों के अंदर कि भाई अब तो हमें क्या करना पड़ेगा, अपने देश को एक कर लेंगे और सारे देश मिलजुल के काम करेंगे। मतलब एक युद्ध के बाद लोगों के पास जो है वो भावना जो है वो बदल जाती है। हाउएवर फिर भी the sudden flush of communism, फिर अचानक से लोगों के अंदर कम्युनिज्म की भावना जागने लगी। अब ये कम्युनिज्म भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको भी मैं कभी अलग से दोबारा समझाऊंगा। Could not be prevented, जिसे कोई रोक ना पाया। क्या हुआ, अब देखो ये तो यूनिफिकेशन हो गया, यूनिफिकेशन के बाद लोगों के अंदर कम्युनिज्म की भावना जागी और जिसे कोई रोक नहीं पाया। तो यूरोप और एशियन जो कंट्रीज थी जिसके अंदर चाइना भी था, कम अंडर it influence, और ये इससे क्या हो गए, प्रभावित हो गए। तो फिर ये एक अचंभे की बात दिखा रहा है, मतलब इसको क्रिटिक्स बोलते हैं ताकि ये बात लोगों को अच्छे से समझ में आए क्रिटिक्स की वजह से। तो some part of the world was coloured in red. अब जहां जहां पे कम्युनिज्म था उन उन देशों का जो जगह थी उसको रेड कलर से शो करते थे। Yes this is only one side of world politics. अब होता क्या था भाई, देखो जैसे मैं मैप बना रहा हूँ भाई, मान लो मैं India का रहने वाला हूँ और मैं मैप बना रहा हूँ, तो मैं क्या करूँगा, मैं तो अपने India के हिसाब से मैप बनाऊंगा ना, मेरे को जो अच्छा लगेगा मैं उसी हिसाब को, तो मैं तो पहले वाला भारत दिखा दूंगा जिसके अंदर अफगानिस्तान भी इंक्लूड था या ये था, मैं कह दूंगा ये तो India की बाउंड्री है। अभी फिलहाल आज की बात करें तो, हालांकि वो एक बहस का विषय उसको हम बाद में समझेंगे, लेकिन मैं उस हिसाब से बना दूं कि भाई नहीं ये तो India का ही पार्ट था और यहाँ तक India का राज है। तो और बाकी जो है वो रेड कलर में मैं दिखा दूं कि भाई ये जो देश है ये गलत है, ये गलत चीजें चल रही है वहां पे, तो इस तरीके से हुआ। तो जहां पे कम्युनिज्म चल रहा था उसको रेड कलर में दिखाने लग गए। तो ये एक तरह की मतलब सिर्फ एक तरफा पॉलिटिक्स हो गई, समझ गए। कहने का मतलब है क्या, मैं कुछ भी करता रहूं वो तो ठीक है, बाकी जो कर रहे हैं वो बकवास है। जैसे हम आज करते हैं, हम कोई भी है फॉरेन रिपोर्ट आ जाती है तो उसको तो बहुत बड़ा मानते हैं, और हमारे इंडियंस जो India की कोई भी किसी भी एजेंसी की कोई रिपोर्ट होती है उसको इंपॉर्टेंस ही नहीं देते, तो ये फर्क हो गया। तो इसको एक तरफा पॉलिटिक्स बोलते हैं। The second side of world politics, अब दूसरा जो हिस्सा था वर्ल्ड, यहां तक हमने समझी ये तो था एक हिस्सा, यानी रसिया और अमेरिका की क्या सोच थी उसके बारे में था। अब जो दूसरा हिस्सा था या दूसरा परत थी वो क्या थी, the second side of world politics is also much strong and powerful. दूसरा हिस्सा भी बड़ा मजबूत और पावरफुल था। And it is evident, evident होता है सबूत, और ये सबूत है in the movement of liberalism. Liberalism का क्या मतलब होता है, आजाद हो जाना, किसी देश को आजाद हो जाना या स्वतंत्र हो जाना, उसको बोलते हैं liberalism. That has spread in Asia, जो कहाँ पे फैला, एशिया में फैला, अफ्रीका में फैला, and other part of the world, और दूसरे वर्ल्ड के दूसरे हिस्सों में भी फैला। देखो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, ब्रिटेन के बहुत ज़्यादा लंबे समय तक हम क्या रहे थे, गुलाम रहे थे। तो लिबरलिज्म की भावना अपने अंदर आनी मतलब मोस्टली थी भाई, आनी चाहिए थी कि भाई हमें आज़ाद होना है। तो this movement gave rise, तो लोगों के अंदर ये आंदोलन या ये भावना जागने लगी टू फाइट फॉर नेशनलिज्म, ताकि देश के लिए हम लड़ें, and freedom in many countries, और काफ़ी देश आज़ाद हुए इंक्लूडिंग India, जिसमें से भारत भी एक था, क्योंकि हम भी गुलाम थे और 1947 में हम क्या हुए थे, आज़ाद हुए थे। आज़ाद तो क्या हुए थे, मतलब एक तरीके से गवर्नमेंट अंग्रेजों ने एक वो बना के दिया था कि भाई हम आपको आज़ाद कर रहे हैं, उसको आज़ादी नहीं बोलते। मेरा आज़ादी का मानना क्या होता है, जब हम किसी के गुलाम है और हम छीनते हैं अपनी आज़ादी लड़ाई दंगा करके, ठीक है, जैसे 57 में होता, 1857 की जो क्रांति थी, 1857 का जो रिवॉल्यूशन हुआ था, उस टाइम पे हमने जब अंग्रेजों को भगा दिया था तो उसको हम एक तरीके से आज़ादी मान सकते थे कि हम आज़ाद हुए। ये तो अंग्रेज अपनी मर्जी से छोड़ के गए, जैसे भाई घर में कोई राज कर रहा हो और हम सोचें कि भाई इसको निकाल दे निकाल दे, और वो अपनी मर्जी से छोड़ दे, कुछ और उसको बड़ा मिल जाए, वो कहे भाई ठीक है मैं जा रहा हूँ तुम संभालो अपना, तब हम कहें कि हमने उसे निकाल दिया और हम आज़ाद हो गए, तो उसको आज़ादी नहीं बोलेंगे। ये बहुत छोटी छोटी बातें हैं, लेकिन इन कॉन्सेप्ट को जब तक आप डीपली समझोगे तभी आपको हिस्ट्री अच्छे से समझ में आएगी। हालांकि बहुत सारी चीज़ें क्लियर होती जाएंगी। हिस्ट्री एक ऐसा वास्ट सब्जेक्ट लगता है लोगों को कि ये बोर करता है, लेकिन अगर इन चीज़ों को समझो तो बड़ी इंटरेस्टिंग होती है और मज़ा आता है इन चीज़ों में। It created and developed such as systematic spirit of newer aspect all around sacrifice for achieving national independence that is inspired and encouraged Asian and African countries, जिसकी वजह से एशिया के और अफ्रीका के बहुत सारे देश आज़ाद हुए और ये भावना जागने लगी। देखो जब एक देश आज़ाद हो गया तो दूसरों को भी ऐसा लगने लगा यार ये आज़ाद हो सकता है तो हम क्यों नहीं हो सकते। तो सभी देश बहुत सारे एशिया में भी और अफ्रीका में भी आज़ाद होना शुरू हो गए और एक तरीके की एक भावना सी फैली। तो इसी को बोलते हैं स्ट्रॉन्ग पावर थी। ये दूसरा हिस्सा था वर्ल्ड पॉलिटिक्स का। भाई वो तो राज कर रहे थे और ये बाकी गुलाम थे, जैसे India था और ये था। तो this unit describe, अब ये जो चीज है ये वर्णन करती है इंडियन नेशनल स्ट्रगल, तो भारत के लोगों का जो स्ट्रगल है उसके बारे में, which created such as image, जो एक इमेज क्रिएट करता है, where in the north south, the east west, young and old, man and women were made enthusiastic participants and this contribution toward a glorious history. अब देखो यहाँ पे है ना, नॉर्थ से लेकर साउथ से, ईस्ट से लेकर वेस्ट तक, जवान, बूढ़े, युवा, औरतें, जिसमें बच्चे भी आ गए थे, इन सब का जबरदस्त सहयोग था हमारे इतिहास को बनाने में, क्योंकि इन सब की सहायता से, कहने का मतलब देश का हर एक पार्ट की सहायता से हमने इसको अचीव किया। It also include event of revolutionaries, और इसमें लगातार काफी सारे आंदोलन भी हुए थे, काफी सारी घटनाएं हुए थे। Who fought for the independence, जो आजादी के लिए लड़े, फॉर their motherland. Motherland होता है मातृ मातृभूमि या माता की जगह जिसे हम भारत माता बोलते हैं, तो वो हमारी मदरलैंड हो गई। And accepted martyrdom which all included self respect, patriotism, nationalism among childrens. और बच्चों के अंदर एक भावना जागी भाई मातृभक्ति, जैसे देश की भक्ति के लिए जो जहाँ पे हम पैदा हुए हैं उस जगह के प्रति प्रेम आ जाना, और हमें सेल्फ रिस्पेक्ट से जीना है भाई, गुलाम बन के नहीं जीना है, देशभक्ति की भावना आ जाए, पैट्रियोटिज्म और नेशनलिज्म, राष्ट्रीयता की भावना आ जाए बच्चों के अंदर, इस तरीके की चीज़ें जागने लगी।
पेड़ लगा और गया बैठ के
Necessary maps and pictures have been provided to clarify write up. तो आपको बहुत सारे मैप और पिक्चर्स मिलेंगे जो इन चीज़ों को क्लैरिफाई करेंगे।
एक बैठे
और साथ ही साथ देश की ग्रोथ के लिए इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन भी होने लगा। Has been discuss in this unit with the aim that students understand the importance of how discovery made in the field of science and technology can lead to progress of future generation.
मेरी
अब देखो होता क्या है, आपके पास कितना ही पैसा हो, कितनी जमीन हो आपकी, कितनी अच्छी जमीन हो, कितना ही अच्छा पानी हो, लेकिन अगर आपको वर्ल्ड के अंदर रहना है तो आपको पावरफुल बनना पड़ेगा। और पावरफुल बनने के लिए दो चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं। एक तो हथियार, जो डिफेंस होता है, ताकि दूसरा हमारे ऊपर हमला करे तो हम ताकतवर हों। आप कोई भी युद्ध उठा के देख लो, जिनके पास टेक्नोलॉजी ज़बरदस्त थी उन्होंने अपनी ग्रोथ की और अपने आप को बचा के रखा। और दूसरा EconomicDevelopment के लिए इंस्ट्रूमेंट, यानी हमारे देश के जो आदमी हैं, हमने मान लो हथियार तो बहुत अच्छे तगड़े तैयार कर लिए, लेकिन काम धंधा है, लोगों का रोज की मर्रा का जीवन जो है उसके लिए कुछ कर ही नहीं रहे, तो फिर सारा वेस्ट हो जाएगा।
ये नहीं दूसरी मिर्ची से
तो देश की इकोनॉमी भी बहुत ज़रूरी है, तो देश की इकोनॉमी कैसे डेवलप की जाए वो भी ज़रूरी है, और डिफेंस का जो काम है वो भी, दोनों चीज़ें ज़रूरी है, और इन दोनों की वजह से ही ग्रोथ पॉसिबल होती है किसी भी देश की। तो we have achieved the capacity and efficiency whereby we can provide able leadership because of the independence that we have achieved with great difficulty. तो देश को आज़ाद कराना कोई आसान काम नहीं था, बहुत मेहनत लगी थी। तो देश की आज़ादी की कहानी अगर आप पढ़ोगे क्या क्या हुआ था उस टाइम पे, तो हम एक तरीके से कांप जाते हैं। अगर आप एक एक आदमी की कहानी पढ़ो, जैसे भगत सिंह की कहानी पढ़ रहे हो आप, चंद्रशेखर आज़ाद की कहानी पढ़ रहे हो, ज्योतिबा फूले की कहानी पढ़ रहे हो, महात्मा गांधी की कहानी पढ़ रहे हो, तो इन सब की कहानियों से आपको अंदाजा आता है उन लोगों ने कितना स्ट्रगल किया था। तो ये सारी चीज़ें समझने की है। The internal and emotional integration, integration होता है बढ़ावा करना या किसी चीज़ को मिला के एक कर देना। तो इंटरनल आंतरिक और emotional integration as well as responsibility we have taken up all around development of the nation. ये सारी चीज़ें हमारे देश की डेवलपमेंट के लिए सहयोगी हैं। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही है। पढ़ाते वक्त थोड़ा टाइम लंबा हो जाता है, तो आप वीडियो को पॉज करके और दोबारा से देख सकते हैं, इसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है।
ऐसे कैसे गई? यही तो गई।
तो ये हमारी फर्स्ट यूनिट के अंदर क्या क्या आ रहा है उसके बारे में थोड़ा ओवरव्यू था जो मैंने आपको बता दिया। अब हम चैप्टर जो स्टार्ट करेंगे, rise of British rule in India. तो अंग्रेजों ने जो भारत में राज किया था वो किस तरीके से हुआ था, उसकी जो पूरी कहानी है वो समझने की कोशिश करेंगे।
थोड़ी नहीं गई, थोड़ी नहीं गई गलती के बाद।
तो धन्यवाद दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लग रहा है ना तो कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले अच्छे अच्छे वीडियो आपको मिलते रहें। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले अच्छे से वीडियो।